Hello everyone, हम कक्सा 12 के बोतिव ज्ञान के परसंदपत्र 2022 को हल कर रहे थे जिसके अंतरगत भाग 1 में हम ले परसंद संख्या 1 से 10 तक हल किये थे आज हम भाग 2 के अंतरगत परसंद संख्या 11 से परसंद संख्या 18 तक सौल्व करेंगे तो आईए शुरू करते हैं परसंद को हल करना कुछ नमर 11 है दात्वो तथा अर्दचालकों की परतिरोधता परता आपका क्या बर्बाब बड़ता है चुकि ये टू मार्क्स में है तो आप इसे सिंपल भी बता सकते हैं तो दात्वो के लिए पहले देखते हैं चुकि दात्वो के लिए अगर ध्यान दें चुकि r का वैली हमने पढ़ा है m upon n e square tau l upon a ये परतिरोध r का वैली होता है यदि a को इधर ले जाए और l upon में जाए तो r a upon l M upon N E square tau चुकि ये रो है परती रोधकता बराबर अगर M N E किसी तार के लिए constant होंगे तो इससे हम लिख सकते हैं proportional 1 upon tau और जो tau होता है वो proportional होता है V RMS upon में lambda चुकि tau का जो value होता है lambda upon V RMS होता है तो अगर 1 upon tau है तो V RMS upon lambda और जो V RMS होता है V RMS वर्ग माध्यमूल वे वो under root T ताप के तो यहां से हमें समझ में आ रहा है कि अगर ताप बढ़ाएंगे तो परती रोधकता बढ़ेगी तो धात्वों के लिए जाता है और अर्धचालकों के लिए के लिए यह इनका विपरीत होता है यदि T है अगर T बढ़ाते हैं तो रोध कम हो जाएगा तो साथ की साथ यह तो इसका अंसर था अगर आप देखें जैसे धात्वों के लिए है वैसे ही अर्धचालकों के लिए भी सेम होगा सुरी धात्वों और मिस्र धात्वों के लिए सेम होता है मिस्र धात्वों के लिए भी यह होगा ताप बढ़ाने पर परतिरोधगता बढ़ेगी और अर्धचालकों में ताप बढ़ाने परतिरोधगता गटेगी और विद्धु तब घट्टियों के लिए भी यही होता है तो इस प्रकार आप इसका आंसर लिख सकते हैं आप सिधा लिखेंगे दात्वों के लिए दात्वों के लिए ताप बढ़ाने पर परतिरोधक्ता बढ़ती है और अर्थ चालकों में ताप बढ़ाने पर परतिरोधक्ता गड़ती है next question है question number 12 10 cm तरिज्जा की किसी कुंडली जिसके पास में सटे 100 फिरे हैं 10 cm तरिज्जा तो यहां पर हम solve कर देते हैं 12 को R बराबर 10 cm और 100 सटे वे फिरे हैं N बराबर 100 और 12 उसमें बेह रही है I बराबर 3.2 A तो कुंडली के केंदर पर चुंबक्या चेतर हमें निकालना है के केंदर पर चुंबक्या चेतर चुमबकी छेतर के लिए हमने फोर्मूला पढ़ा था कुनली के केंदर पर B बराबर म्यू नोड़ अपॉन में 2 एन आई अपॉन में आर यदि मैं इसे ऐसे लिखना चाहूं म्यू नोड़ अपॉन में 4Pi 2Pi एन आई अपॉन में आर मैंने इसे ऐसा इसलिए लिखा क्योंकि इसका value 1 इंटू 10 डू की बावर माइनस के 7 और 2 3.14 and हमारे बाद 100 और i 3.2 और अबोन r का value जो दियावा है 10 cm तो 10 cm 10 इंटू 10 डू की बावर माइनस के 2 इसे हम मीटर में गर्वट करके लिखेंगे cm में है तो मीटर में लिख सकते हैं और अब इस calculation को अगर solve करें तो आप आसानी से इसे calculation को solve कर सकते हैं तो इस इसे try question 13 है किसी चल कुणली galvanometer को दारा मापी को एमिटर और वोल्ड मिटर में कैसे रूपांत्रित किया जा सकता है तो सबसे पहले तो हम galvanometer का galvanometer का अमिटर में में रूपांत्रण क्या दरही है galvanometer की meter की कुणली में कुंडली के समांतर करम में में एक कम परतिरोद और तार जोड़ कर इसे एमिटर में वदला जा सकता है चुकि यह दो नमबर में ही question है तो इतना एक हो गया और second इसका अब लिख सकते हैं तथा galvanometer के मिटर की कुंडली के स्थ्रेनी करम में में अधिक परतिरोद का का तार जोड़ कर इसे वोल्ट मिटर में रुपांतरिक किया या सकता है जैसे एमिटर मुपदलने के लिए जैसे हमारे पास यह कोई है galvanometer है और इस galvanometer में यह हमारे पास galvanometer है यदि मैं इसके स्रेनी करम में एक तार लगा दूँ कम परतिरोद का तो यह अब यह जो हमारा धारा मापी था अगर यहां से आई धारा जा रही है तो इस में से यहां से आई जी जाएगी और आई में से आई जी इधर जाएगी तो आई माइनस आई जी इधर हो जाएगी तो यह जो तार जोड़ा है हमने तो इसके हल्प इसके हल्प से तार को जोड़ इस तार को जोड़ कर हम galvanometer को ammeter में बलल सकते हैं यह दि हम निकालना चाहें किर्चॉफ के लाव से तो यहाँ पर हम इसका value भी निकाल सकते हैं s कितना होगा देखो किर्चॉफ का नियम लगाएं iz into g परावर i minus iz into s अगर यहाँ से s निकालना चाहें तो iz अब ओन में i minus iz into g तो इस परतिरोद का तार यदि हम जोड़ दें तो यह किस में बदल जाएगा अब मिटर में बदल जाएगा यदि इसे वॉल्ट मिटर में बदल ना होता तो उसके लिए यदि हमारे पास कोई एक तार है इसमें current flow रहा है आई और यहाँ पर गैलवनिमिटर लगाया है यदि इसके करम में मैं एक आर परतिरोद का तार जोड़ दूँ अब मैंने इस तार के साथ यहाँ पर इस करम में क्यों लगाया है क्योंकि हमें पता है कि जो वॉल्ट मिटर है हमेशा समांतर करम में जोड़ा जाता है तो यह जो तार जोड़ा गया है इस तार की वज़े से यह धरा मापी यानिकि गैलवनिमिटर अब यह वॉल्ट मिटर की भातिकार यह करेगा इस परकार आप एमिटर को वॉल्ट मिटर में और एमिटर में करवर्ट कर सकते हैं अगर इसमें आप यह आर निकालना चाहें तो यह भी निकाल सकते हैं V बराबर I into R होगा तो I, G मालने अगर इसमें जो धारा फ्लो हो रही I, G और यह हो जाएगा G प्लस R G प्लस R यहां से आप R आसानी से निकाल सकते हो में जाएगा और G मायनस होगा तो R जो हो जाएगा वो हो जाएगा V अपोन Ig माईनस G तो इस प्रकार आप अधित परतिरोद का तार सुरेनी करम में जोड़ने और समानतर करम में अगर कम परतिरोद का तार जोड़ने तो वो अभीटर और वोल्ट मिटर में change हो जाता है Qun no.14 है विदू चुंबके तरंगों की अनुपरस्थ परकर्ती से क्या ताथ परियत चुकि हम जानते हैं विदू चुंबके तरंगे जो है विदू चुंबके तरंगे जो है विदू और चुंबके छेत्रों से मिल कर बनी होती है और इस अनुपर्स प्रकरती का आर्थ हो ये होता है कि विद्धु चुम्बकिये छेत्र और विद्धु छेत्र तथा चुम्बकिये छेत्र परस पर लंवत होते हैं और इस तरंग की जो दिशा होती है या गमन की जो दिशा होती है वो उसके लंवत होते हैं तो इसका अंसर चुम्बगिये रंगों की की अनुपरस्त परकर्टी से यहां तात पर यह है की है की इन तरंगों में वेद्दु छेत्र छेत्र तथा चुम्बगिये छेत्र चुम्बगिये छेत्र तरंग संचरन की दिशा के लंबत होते हैं अर्थात इवे बी तरंग के चलने दिशा के लंबत होते हैं और इवे भी प्रस्पर भी लंबत होते हैं यदि हम इसका एक ग्राब बनाएं एंसे आर्टी में आपने देखा विया हैं यह एक्स एक्सिस लें और दिशा के लंबत होते हैं यह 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 जैड तो अगर हम जैड एक्सिस पर चुमबक के छैतर को माल लेते हैं यह Z-axis के according Z-axis उस side में है और X-axis पर अगर हम Y-axis पर अगर चुम्बक की चेतर को माल ले यह तो यह B और यह E लेकिन जो तरंग है हमारी वो X-axis के अनुदिस इधर चल रही है तो यह B के कमपन है और यह E के कमपन है इस चेतर को आप थोड़ा NCRT से एक बार ध्यान से बनाए और अच्छे से बनाए तो next question जो है वो देखते हैं question number 15 है किसी 20 cm फोकस दूरी के उत्तर लेंस के संपर्क में 30 cm फोकस दूरी के उत्तर लेंस के संयोजन से बने संयोग लेंस या निकाए की फोकस दूरी क्या होगी 15 है F1 मान लेते हैं 20 cm और F2 जो है वो है 30 cm लेकिन यह अवतल लेंस के है तो माइनस का तो संयोजन की फोकस दूरी माना F है तो इसके लिए आपने सूत्र बढ़ा है 1 अपन F बराबर 1 अपन F1 प्लस 1 अपन F2 यहीं पर सॉल्व कर देते हैं 1 अपन F बराबर 1 अपन 20 माइनस 1 अपन 30 और इसे सॉल्व करेंगे 1 अपन F is equal to 60 LCM आएगा 3 माइनस 2 यानि की 1 तो यहां से हम क्या सकते हैं F बराबर 60 cm तो सही ओजन की जो फोकस दूरी होगी 60 cm होगी और वो उत्तल की भाती कारी करेगा उत्तल लेंस की भाती नेक्स कॉस्चन है यह इसके अत्वा का है अत्वा में आपको कोई एक करना होता है लेंस की छमता का सुत्र मात रग लिए तो इसने कहा है लेंस की छमता का सुत्र लिखना है बस तो लेंस की छमता तो आप थोड़ा परिवासा भी लिख सकते हो कोई लेंस कोई लेंस किसी परकास किरन को किरन को जितना अधिक मोडता है जितना अधिक अधिक मोडता है उसकी छमता मोडता है उसकी छमता जितनी अधिक अधिक जितनी है यह मैं क्यों जानकारी के लिए आप सुथ सुथ लिख सकते थे अधिक होती है अर्थात परकास किरन को मून ने गोई हम उस लैंस की छमता कहते है लैंस की छमता जो होगी अधिक होगी आपकी ग्याद करें हैं लास्ट में उसने कहा है पचास सेंटिम्टर फोकस दूरी वाल लैंस की छमता क्या होगी तो गीवन है फ बराबर 50 और यहां इसका मातरक जू होता है इसका होता है डायोकटर या डी कह सकते हैं तो f द्यावाः आपको 50 सेंटिम्टर तो p बराबर क्या हो जाएगा 1 upon 50 या 100 upon 50 सेंटिम्टर लिखते हैं तो कितना आजाएगा 2 डायोकटर तो उसकी छमता कितनी होगी तो इस परकार इस question को हम solve कर सकते हैं और next question है आपका 16 परकास के अफवरतन के नियम लिखिए चुकि देखो ये 10th class का बहुत easy सा topic है इसे मैं नहीं लिखूँँगा मैं आपको समझा देता हूँ परकास के अफवरतन के नियम जब परकास किरण चुकि अफवरतन के नियम पूछे हैं आपको पता है अफवरतन किसे कहते हैं यदि कोई परकास किरण किसी तल से टकराती है और टकरा कर अपने माग से विचलित हो जाती है या तो वो अभिलम के उख जाते हैं या अभिलम से दूर हड़ जाती है तो इसे आप क्या बोलते हो परकास का अफवर्थन कहते हैं ये कौन है अफवर्थन कौन ये कौन है अफवर्थन कौन तो यह आपके दो निया में यह आप खुद लिख सकते हैं Question 17 है द्रव्य तरंगे क्या है द्रव्य तरंगों की तरंग दधारी के लिए डि ब्रोगली का समवन बताईए द्रव्य तरंगे सन 1924 इस वी में डि ब्रोगली ने या दे ब्रोगली ने डि ब्रोगली ने बताया कि कि गती सील पणू के साथ सदयव एक तरंग संबद होती है होती होती है अर्थात तरव्य कणों के साथ कण जब गती की अवस्था में होते हैं अवस्था में होते हैं तो वे तरंग की भाती भाती गुण परदरसीत करते हैं करते हैं द्रव्य कणों से संबद इन तरंगों को को द्रव्य तरंगे कहते हैं तरंगे कहते हैं इन तरंगों के जो तरंग द्धैरी के लिए बैट जगता है वो डी प्रोबिली ने दिया था और इन के लिए जो बैट जगता उन्हेंने द्रव्य तरंगों का की तरंग द्धैरी है द्धैरी है लैमदा बराबर यहांने बताईती है एच अपून पी एज़ पॉन पी एज एज प्लांक नियतां तांक और पी उस कण का कण का सम्नियग तो इस परकार हम इस question को पूरा लिख सकते हैं question number 18 है नाव के विखंडन तथा नाव के सल्यन में उधारन सहीर अंतर सबस्ट कीजिए दो true marks का है तो नाव के विखंडन और नाव के सल्यन क्या होता है नाव के विखंडन में दो हलके नाविक sorry नाव के विखंडन में एक भारी नाविक निर्ट्रोन को अवस्बसीत करके दो हलके नाविकों में टूर जाता है जबकि नाव के सल्यन में होता है पहले लिख दिया है नाव के विखंडन वह परकिरिया है जिसमें एक भारी नाविग न्यूट्रोनों को ग्रहन करके दो हलके नाविगों में तूट जाता है जैसे बांड में यूरेनियम 235 न्यूट्रोनों की जब बंबारी की जाती है तो 56 बेरेलियम 144, 36 क्रिप्टन 89 और 3 न्यूट्रोन और उत्पन होते हैं और प्लस उर्जा निर्मुक्त होती है चुकि इसमें इसका और इसका बेरेलियम और क्रिप्टन का जो द्रविमान है यह मूल द्रविमान से कम है यानि कि इसमें कुछ द्रविमान छती है, डेल टाइम की छती है, मतलब कुछ द्रविमान छती हो जाती है और वो छती आपकी उर्जा के रूप में निर्वुक्त होती है, इसी परकार नाव के सल्यन क्या है, नाव के सल्यन में दो या दो से अधिक हलके नाविक उच्छाल से गत्वी करते हैं भारी नविक बनाते हैं ये जुव ट्राइटियम हैं यह भी गिरिया करके एक अलफा नविक बना लेता है या भी आप उसे बोले हिलियुम का नविश्य करें